नमस्कार, स्वागत है आपको। बताने जा रहे हैं कपूर के कुछ ऐसे उपाय जिन्हें करके आप जीवन बदल सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियों को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे। डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट और यूट्यूब वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं, आप जाकर चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। कपूर का इस्तेमाल पूजा में किया जाता है। कपूर जलाने से वातावरण में सुगंध फैल जाती है, जिससे मन मस्तिष्क प्रसन्न हो जाता है। कपूर को अंग्रेजी में कैम्फोर कहते हैं। वास्तु और ज्योतिष शास्त्र में भी इसका बहुत महत्व बताया गया है। सनातन धर्म में हवन का कार्य और आरती कपूर के बिना अधूरी मानी जाती है। कपूर से नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होती है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। इसमें बंद किस्मत का ताला खोलने की ताकत भी होती है। कपूर से घर का वास्तु दोष समाप्त हो जाता है और आर्थिक स्थिति अच्छी हो जाती है। कपूर से पितर दोष समाप्त हो जाता है और यह बहुत सारे उपायों में काम आता है। चलो बात करते हैं कपूर के कुछ अद्भुत उपायों के बारे में। नंबर एक, धन आगमन। कपूर का एक छोटा टुकड़ा ले। उपायों में हमेशा भीमसेनी कपूर का ही उपयोग करें। अब कपूर के टुकड़े का चूरा बनाकर उसे पानी में डाले और उस कपूर वाले पानी को घर के मुख्य द्वार पर छिड़क दे और साथ ही अपने घर के हर कमरों के चारों कोनों में थोड़ा-थोड़ा इसी जल को छिड़क दे। इससे धन के आगमन के साथ-साथ माता लक्ष्मी का भी घर में स्थायी निवास होता है। नंबर दो, वास्तु दोष मिटाने के लिए। घर में वास्तु दोष को समाप्त करने के लिए भी कपूर का प्रयोग किया जाता है। यदि आपके घर में कलह अधिक रहता है, कोई काम नहीं बनता, आर्थिक तंगी बनी रहती है, तो कपूर की दो टिकिया अपने घर के चारों कोनों में रख दे और जब यह गलकर समाप्त हो जाए तो इनके स्थान पर दो नई कपूर की टिकिया रख दे तथा इसी तरह टिकिया बदलते रहे तो उस स्थान और उस घर का वास्तु दोष समाप्त हो जाएगा। नंबर तीन, अचानक धन प्राप्ति के लिए यह उपाय आप नवरात्रि से प्रारंभ करें या किसी शुक्ल पक्ष के शुक्रवार से भी शुरू कर सकते हैं। आप सुबह स्नान करके एक गुलाब के फूल में एक कपूर की टिकिया रखकर माता दुर्गा को अर्पित करें और सारा दिन इस फूल को मंदिर में माता दुर्गा के सामने रखा रहने दें।
शाम को अब कपूर को तो आप जला दे और इस गुलाब के फूल को माता दुर्गा जी के चरणों में चढ़ा दे। यह अचूक उपाय है। इस उपाय को आपको लगातार 43 दिन तक करना है। इस उपाय को करने से अचानक धन मिलने के मार्ग खुलते हैं और धन की कमी नहीं रहती। नंबर चार, भाग्य चमकाने के लिए। आपका कोई काम नहीं बनता, आप हर तरफ से निराश हो तो भाग्य चमकाने के लिए नहाने के पानी में कुछ बूंदे कपूर के तेल की डाल दे। अब रोज इसी कपूर के जल से स्नान करें, आपका भाग्य चमकना शुरू हो जाएगा। साथ ही अगर आप हर शनिवार कपूर के जल में चमेली के तेल की कुछ बूंदें भी डाल देते हैं तो इस जल से स्नान करने पर भाग्य के साथ साथ राहु केतु शनि पीड़ा से भी मुक्ति मिलती है। नंबर पाँच, पितर दोष से मुक्ति के लिए। राहु केतु के प्रभाव के कारण ही पितर दोष या कालसर्प दोष होता है। इस दोष को घर से समाप्त करने के लिए घर के बाथरूम और शौचालय में दो दो टिकिया कपूर की रख दें। जब टिकिया गल जाए तो दो दो नई कपूर की टिकियों को फिर उसी स्थान पर रख दे। ऐसा नियमित करें और पूजा करते समय धीमे कपूर को भिगोकर उस कपूर को तीन टाइम सुबह शाम रात जलाए। बस इतना कर ले। यह उपाय पितरदोष या कालसर्प दोष को दूर करने के लिए पर्याप्त है। इससे दोनों दोष समाप्त हो जाएंगे। नंबर छः, घर में बरकत और कर्ज मुक्ति के लिए। आप रोज रात को सोने से पहले चांदी की कटोरी में दो टिकिया कपूर और दो लौंग जला दे। इस उपाय से घर में अन्न और धन की कोई कमी नहीं रहती, आपका घर अन्न धन से भरा रहता है। इस उपाय को आपको लगातार 43 दिन तक करना है। इससे आपके घर में धन की कमी दूर होती है और आप आर्थिक उन्नति करते जाते हैं और कर्जे से मुक्त होने का मार्ग मिल जाता है तथा आप कर्ज मुक्त भी हो जाते हैं। नंबर सात, अक्षय पुण्य की प्राप्ति। सुबह पूजा के समय और शाम को पूजा के समय घर में कपूर को जरूर जलाएं, इससे अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। नंबर आठ, पति पत्नी की कलह दूर कर प्रेम बढ़ाने के लिए। रात को सोते समय पत्नी अपने पति के तकिए के नीचे सिंदूर की पुड़िया रख दे और पति अपनी पत्नी के तकिए के नीचे दो कपूर की टिकिया रख दे। सुबह सिंदूर की पुड़िया को घर से बाहर ले जाकर कहीं फेंक दे और कपूर की टिकिया को वही कमरे में जला दे। और अगर पति पत्नी ऐसा नहीं कर सकते तो आप रात को सोते समय दो कपूर की टिकिया कमरे में रोज जला दे और दो टिकिया कमरे में किसी भी कोने में रख दे।
बस इतना ही कर लेंगे तो भी पर्याप्त होगा। इससे पति-पत्नी के बीच का तनाव समाप्त हो जाएगा और प्रेम बढ़ जाएगा। नंबर नौ, नौकरी व्यापार में अड़चन। नौकरी नहीं मिल पा रही है या व्यापार अच्छे से नहीं चल रहा है तो आप बुधवार को कपूर और मिश्री का दान करें। नंबर दस, विवाह में बाधा। विवाह नहीं हो पा रहा है, विवाह में बहुत अड़चन आ रही है, तो आप छत्तीस लौंग और छह कपूर की टिकिया लेकर उसमें थोड़ी हल्दी और थोड़े चावल मिलाकर इस मिश्रण से माता दुर्गा के नवार्ण मंत्र से हवन में आहुतियां दे। इससे विवाह जल्दी तय हो जाता है। नंबर ग्यारह, आकस्मिक दुर्घटना से बचाव। प्राकृतिक या अप्राकृतिक दुर्घटनाओं से आप बचना चाहते हैं या आपके साथ आए दिन कुछ ना कुछ हादसे होते रहते हैं, तो आप रात में सोने से पहले कपूर जलाकर हनुमान चालीसा का एक पाठ नियमित रूप से करें। इससे दुर्घटनाओं का होना रुक जाता है और बुरे सपनों से भी बचाव होता है। ये कुछ उपाय हैं जिन्हें आप करके अपने जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं और अपने जीवन को सुखी बना सकते हैं। राधे राधे।